अस्सलाम friends, welcome back to my YouTube channel. चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 61 स्टार्ट करते हैं। दरवाज़ा खोलकर वो अपने ऑफिस में दाखिल हुआ था। सफ़ेद कोट को उतारकर कुर्सी की पुश्त पर रखा था। टेबल और रोलिंग चेयर के दरमियान खड़े होते हुए हदायत शाह ने अपनी पॉकेट से मोबाइल निकाला था। पासपोर्ट लगाते हुए फ़ोन अनलॉक हुआ तो नजरें वॉलपेपर पर लगी हुई पलवशा और अपनी शादी की तस्वीर पर गई तो पलवशा के झुके चेहरे को देखते हुए हदायत शाह के होंठों पर मुस्कुराहट बिखरी थी। फिर सर झटकते हुए चेयर पर बैठते हुए किसी का नंबर मिलाते हुए मोबाइल कान से लगा चुका था। दूसरी ही रिंग पर दूसरी जन्म से कॉल उठाई गई थी, जिसे महसूस करते हुए हदायत शाह ने चेयर की पुश्त से टेक लग हटाई थी। काम का क्या बना ज़फ़र? जरगाम पर नज़र रख रही हो ना? नज़रें टेबल की सतह पर जमाए हुए सख्त लहजे में इस्तफसार किया तो दूसरी जानब कुछ तवक्को के बाद खामोशी छा गई। जी शाह साहब, अभी वो हॉस्पिटल में है और जरगाम खान के बंदे उसके कमरे के बाहर पहरा दे रहे हैं। जैसे ही वो हॉस्पिटल से निकलेगा उसकी बार कोई गलती नहीं होगी। एक्सीडेंट इस कदर भयानक होगा कि लाश तक को पहचाना मुश्किल हो जाएगा। ज़फ़र नामी शख्स ने आहिस्ता आवाज़ में ठहर ठहर कर जवाब दिया तो हदायत शाह ने हनकोरा बढ़ा था। अगर किसी को भी शक हुआ तो याद रखना तुम्हारी लाश भी किसी को नहीं मिलेगी। ठहरा देने वाले लहजे में कहते हुए वो दूसरी जन्म मौजूद शख्स की साँसें खुश्क कर चुका था, जबकि नीली गहरी आंखें नामहसूस अंदाज में ऑफिस के अतराफ का जायजा लेने में मसरूफ़ थी। वास में लगे हुए खूबसूरत ताज़ा गुलाब के फूलों को एक नज़र देखते हुए वो कमर चेयर की पूछ से टका चुका था। नहीं शाह साहब, किसी को भी शक नहीं होगा, आपका नाम कभी सामने नहीं आएगा। इस एक्सीडेंट को वो एक हादसा समझ के किसी को भी इस बात पर शक नहीं हुआ कि वो हादसा नहीं, सोची समझी साजिश थी। कोई नहीं जान पाएगा कि हदायत शाह ने सिर्फ ज़रगाम खान को शहर से वापसी पर कत्ल करने का मंसूबा बनाया था। कोई ये बात सोच भी नहीं सकता। शाह, बकवास बंद करो अपनी, दोबारा ये बात तन्हाई में भी अपनी जुबान पर ना लाना। अभी वो बोल, मजीद बोलता कि हदायत शाह की गर्जदार आवाज़ सुनते हुए साथी से होंठ बीच गया था। जी साहब जी, जी शाह साहब, कभी भी नहीं। मनमना कर मदद की, जिसे सुनते हुए हदायत शाह ने गुस्से से सुर पड़ते हुए झटके से फोन बंद करते हुए मोबाइल टेबल पर उछाला था। कोनिया टेबल पर रखते हुए हाथों में सर गिराते हुए अभी वो गुस्से पर काबू पाने की सही कर ही रहा था कि कोई उजलत में दरवाज़ा नॉक करते हुए इजाज़त मिलने की परवाह किए बगैर अंदर दाखिल हुआ था। उससे पहले कि हदायत शाह गुस्से से सामने वाले की क्लास लेता कि नर्स की बौखलाई हुई आवाज़ पर वो चौंका था। सर प्लीज़ जल्दी चलें, इमरजेंसी में तीन औरतें आई हैं, एक को बुरी तरह से जलाया गया है, दूसरे के साथ ज्यादती की गई है और एक को बहुत ही बुरी तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। नर्स के चेहरे की हवाइयाँ उड़े हुए देखकर और बात सुनते एक लम्हे के लिए वो सकते में आया था, मगर अगले ही लम्हे भड़क रफ्तार से वो अपनी जगह से उठता हुआ बाहर की तरफ भागा था। कौन लाया है इन लड़कियों को? इमरजेंसी की जन्म तेजी से बढ़ते हुए वो अपने कदम लाने की कोशिश करते हुए नर्स से मुखातब हुआ था। सर कोई नहीं, नर्स ने हाथ आपस में मसलते हुए खुश करते हुए हल्को तर करते हुए जवाब दिया तो हदायत शाह ने उलझ कर उसको देखा था। सर वो हॉस्पिटल की बैक साइड पर कोई फेंक कर चला गया था, वहां से गुजरते हुए एक आदमी की नज़र पड़ी तो वो लाया है। सर उनकी हालत इस कदर बुरी है कि अभी वो बात मुकम्मल करती कि हदायत शाह हाथ के इशारे से रोता हुआ एमरजेंसी वार्ड में दाखिल हुआ। वो स्ट्रेचर्स की जानिब बढ़ा था, जिनके नज़दीक, जिसके करीब डॉक्टर घेरा बनाए हुए थे। एमरजेंसी में इस वक्त कोहराम मचा हुआ था। वहाँ मौजूद दूसरी मरीज़ औरतें इन तीनों लड़की की हालत देखते हुए चीखो पुकार करती हुई, धाइयाँ देते हुए इन लड़कियों की ऐसी हालत करने वाले को बददुआएं दे रही थी। हदायत शाह को देखते हुए डॉक्टर साइड पर हुए थे, जबकि डॉक्टर्स के साइड पर होने पर हदायत शाह की नज़र सामने स्ट्रेचर्स पर लेटी हुई लड़कियों की हालत पर गई तो हदायत शाह की आंखें गम व गुस्से से लम्हे में सुर्ख अंगारा हुए थे। या अल्लाह रहम, सरगोशीनुमा लहजे में लफ्ज़ अदा हुए थे। गहरी सांस लेते हुए हदायत शाह ने अपना कप कपाता हुआ हाथ बुरी तरह से झुलसी हुई लड़की की कलाई के जानिब बढ़ाया था। सर, ये पुलिस केस है, कानूनी कार्रवाई ज़रूरी है, इसलिए अपने पहले पुलिस साथ खड़ा हुआ डॉक्टर प्रोफेशनल लहजे में अपनी बात मुकम्मल करता है कि हदायत शाह ने सुर्ख अंगाराती हुई आंखों से देखते हुए झटके से उसका कॉलर दबोचा था। पुलिस, कानून, my foot, ये तीनों लड़कियां हदायत शाह के हॉस्पिटल की छत तले हैं। अगर इनमें से किसी की भी जान गई तो मैं तुम्हें ऐसा कानून सिखाऊंगा कि डॉक्टर क्या अपनी सारी डॉक्टरी ही भूल जाओगे। हरी अप टीम, शेर सी दाढ़ लिए हुए घुरा कर कहते हुए झटके से कॉलर छोड़ते हुए वो बाकी डॉक्टर से मुखातब हुआ तो वो जल्दी से स्ट्रेचर्स थामते हुए ऑपरेशन थिएटर की जानिब बढ़े थे कि तभी जख्मों से चूर लड़की जिसके चेहरे पर इस कदर तशद्दुद किया गया था कि वो एक जन्म से मसहूर हो चुका था, जिसम पर दिया गया सफ़ेद कपड़ा खून से तर होते हुए उसके जिस्म से चिपक चुका था। सर के बाल कई जगह से काटे और जलाए गए थे। उसके जिस्म में हरकत देखकर हदायत शाह डॉक्टर को जल्दी का इशारा करता हुआ कि सफ़ेद कपड़े से लड़की का हाथ बाहर निकला था, जिसे देखते हुए हदायत शाह उसे दोबारा कपड़े में करने की गर्ज से झुका था, मगर लड़की के हाथ की बंद मुट्ठी में दुबे कागज़ को देखते हुए हदायत शाह ने गर्दन तिरछी करते हुए लड़की के चेहरे की जानिब देखा था, जो साकत पानी से भरी हुई आंखें गैर मरई नुक्ते पर टकाए हुए थी, जिसे देखते हुए हदायत शाह का दिल बुरी तरह से धड़का था और नजरें दोबारा लड़की के हाथ पर थामे हुए कागज़ पर मरकूज करते हुए वो कांपते हाथों से इस कागज़ को निकाल चुका था। हदायत शाह ने कागज़ खोलने पर जो डॉक्टर स्ट्रेचर्स रोक चुके थे तेजी से ऑपरेशन थिएटर की जानिब बढ़े थे, जबकि हदायत शाह ने अपने कपकपाते हाथों को काबू पाते हुए जल्दी से इस तयशुदा कागज़ को खोला था। तीन लड़कियां, तीन जिंदगियां, शाह खानदान की तीन इज्जतों का मुस्तकबिल, लेकिन बहनों का या बीवियों का। प्रिंटर से बड़े बड़े सुर्ख व हरूफ में टाइप किया गया था कुछ अल्फाजों का ये कागज़ हदायत शाह की जान लबों पर लिया था। सलवा, हुरिया, लाला की जान, इन दोनों में तो हदायत शाह की जान थी। वो जानता था अकीदत खुद की हिफाजत कर सकती है। दिल उसके लिए भी परेशान हुआ था, मगर इन दो मासूमों का सोचते हुए हदायत शाह को अपनी जान निकलती हुई महसूस हुई थी। पलवशा, भाभी, ओ खुदाया सिबका, या अल्लाह, इन सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखना। कागज़ मुट्ठी में साथी तो बेचते हुए कदम ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ाए थे। सब्ज़ लिबास पहनकर ऑपरेशन थिएटर की जानिब बढ़ते हुए अपना मोबाइल तेज़ी से टेक्स्ट टाइप करके सेंड करने के बाद बहराम शाह को कॉल मिला चुका था, जो कि पहली रिंग पर ही उठा ली गई थी। बेहराम शाह के ऑफिस के बाहर रुकते हुए बिलाल शाह ने गहरी सांस ली थी। रिसेप्शनिस्ट से उसे बता चुकी थी कि बेहराम शाह से आइस खान मिलने के लिए आया है, जिस पर वो मैं सर हिलाते हुए बेहराम शाह के ऑफिस की जानिब आ गया था। अब वो अंदर जाए या ना जाए कि शशो पंज में मुब्तला था, फिर यह सोच कर कि शायद बेहराम शाह ने दोनों को बात करने की गर्ज से बुलाया है। गहरी सांस लेते हुए वो ऑफिस का दरवाज़ा खोलते हुए कदम ऑफिस में रख चुका था, मगर सामने अपनी चेयर पर बैठते हुए बेराम शाह को देखते और वहाँ पर आयसान को ना पाकर बिलाल शाह ने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया था। अब ये शुक्र ज़बानी अल्फाज में अदा करता कि ऑफिस से मुलहिका वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ सुनते हुए बिलाल शाह के चेहरे के जाविये पल में बिगड़े थे, जबकि सामने रोलिंग चेयर पर बैठे हुए बेराम शाह ने बिलाल शाह के चेहरे से बिगड़ते हुए जाविये देखकर अपनी हंसी को जब्त किया था। बिलाल शाह उसका भाई था और बेराम शाह उसकी सोच तक रसाई रखता था। अपनी खुशी पर अफसोस हो गया हो तो आओ बैठो जाओ अब। बिलाल शाह को दरवाजे के सामने इस्तिदादा देखकर नरम लहजे में कहा तो बिलाल शाह ने तासुब से सर झटकते हुए कदम बढ़ाए थे। दरमियान में पड़े हुए टेबल के सामने दो चेयर्स को देखते हुए बिलाल शाह ने एक नज़र बेराम शाह को देखा था, जो टेबल के पास चेयर्स पर बैठा हुआ बाएं अंगूठे को होंठ पर के नीचे रब करते हुए बिलाल शाह को देख रहा था। आप ऑफिस के पास हैं तो आपकी चेयर पर तो नहीं बैठ सकता और ना ही आपसे कह सकता हूँ कि अपने भाई पर तरस खाएं और यहाँ आ जाए, मुझे वो जगह दे दे और जहाँ जगह मिल रही है ना यहाँ बैठ गया तो शायद वो खान कहीं और बैठने लायक ना छोड़े। टेबल पर आगे को झुकते हुए चेहरे पर गहरी संजीदगी और आहिस्ता आवाज़ में कहा तो बेराम शाह ने घूर कर बिलाल शाह को देखा था। तुम्हें लगता है कि वो तुम उसके सामने बॉस की कुर्सी पर बैठोगे तो सामने बैठ कर वो तुम्हारी आरती उतारेगा ना? बेराम शाह के तंज़िया लहजे पर बिलाल शाह ने सर झटते हुए अपने कोट का बटन खोलते हुए अपनी जगह संभालते कि तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वो कदमों की चाप सुनते हुए बिलाल शाह ने टेबल पर पड़े हुए न्यूज़पेपर को अपनी जान में खसखसाया था। लाला आप फ्री हो जाएं तो आ जाए गया, मैं पार्किंग में आपका वेट कर रहा हूँ। बिलाल शाह को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हुए बेराम शाह ने मुखातब होते हुए कहा तो बिलाल शाह ने पूरी तरह से पहलू बदला था। नहीं रुको, साथ में चलते हैं और तुम बताओ तुम्हारा यहाँ कहने कैसे आना हुआ? फाइल समेटते हुए एक साथ दोनों से मुखातब होते हुए कहा तो आयशा ने महज सर हिलाने पर इत्तफाक किया, जबकि बिलाल शाह न्यूज़पेपर टेबल पर पटकते हुए अपनी जगह से उठा था। एक तो मैं यहाँ इस शख्स से बिना किसी बात बिना किसी गलती के पंच खाने के बाद भी उसे इस यहाँ इस दिन की मिसअंडरस्टैंडिंग खत्म करने के लिए आ गया हूँ और दूसरा आप मुझे यहाँ बुलाकर आप पूछ रहे हैं कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ। अगर आप भूल चुके हो तो खैर है, बिलाल शाह तो है ही बेकार फारिग इंसान ना, जिसके पास फालतू का वक्त इतना है कि जहाँ मर्जी लुटा दे। कौन सा कोई काम धंधा है, आप जाएं जहाँ जाना है, जिसके साथ मर्जी जाएं। पहले तो आयसान को इस कदर इग्नोर होना, उस दिन तो वो शख्स से बिला वजह मार चुका था और अब शायद उसका भाई यहाँ आयसान को हकीकत बता चुका था, तो अब वो खान माफ़ी मांगने के बजाय एटीट्यूड दिखा रहा था और फिर उसका अपना भाई उसे वहाँ पर खुद बुलाकर पूछा कि तुम्हारा यहाँ कैसे आना हुआ। इस बात के जवाब के बाद वो उस मेसने खान के साथ कहीं जाने वाला भी नहीं था। बिलाल शाह का तो खून ही खोल उठा था, मतलब कि वो इतनी दूर से अपने काम का रूठी बीवी को मनाए बगैर यहाँ आया था तो इस बात की कोई वैल्यू ही नहीं थी। एक मिनट सांस तो लो बलाज, सिपका की रूह आ गई है क्या? और हम कहीं नहीं जा रहे, गाड़ी साथ जाते हैं, चाहो तो तुम भी साथ आ जाओ। और दूसरी बात, मैंने तुम्हें नहीं बुलाया, मैं तुम्हें हवेली और डेरे के साथ काम छोड़कर यहाँ बिला वजह क्यों बुलाऊंगा? बेराम शाह ने अपनी नशिस्त से खड़े हुए तहम्मुल से जवाब दिया तो आयसान ने कोफत से आंखें घुमाते हुए बिलाल शाह को देखा था। आपने मुझे बुलाया था लाला, मैं क्यों झूठ बोलूंगा, ये देख लें अपना मैसेज। बिलाल शाह ने झंझाड़ते हुए लहजे में कहते हुए मोबाइल पर बेराम शाह का मैसेज निकाल कर उसको दिखाया तो आयसान ठटक कर इन दोनों के जाने मुतवज्जह हुआ। लेकिन मैंने तुम्हें मैसेज नहीं किया बलाज।
बला शाह की जान देते हुए हैरत से जवाब अभी उससे पहले ही आयसान कुछ कहता कि बेराम शाह अपने फ़ोन पर आती हुई कॉल की जानिब मुतवज्जो हुआ था। हदायत शाह का नाम देख वो कॉल भी करता हुआ कान से लगा चुका था। आगे से जो बातें हदायत शाह ने उसे बताई थी, उन्हें सुनते हुए बेराम शाह ने सख्ती से मुट्ठियाँ बीची थी। तुम कहाँ हो? अगर हॉस्पिटल में हो तो निकलो वहाँ से, हवेली पहुँचो। नहीं लाला, ये मासूम हमारी वजह से इस हाल में है। मैं ऑपरेशन के बाद या सूरत हाल कुछ बेहतर होते हुए आता हूँ। शहर से डॉक्टर्स की टीम भी बुला ली है, वो पहुँच जाए तो मैं हवेली जाऊँगा। उसकी जान बचाना मेरा पहला फ़र्ज़ है। बेराम शाह के बुरा के कहने पर नरमी से जवाब देते हुए फ़ोन बंद कर चुका था, जबकि फ़ोन बंद होते ही बेराम शाह ने बाहर के जन्म दौड़ लगा दी थी, जिसे देखते हुए आइस और बलाज भी उसके पीछे भागे थे। क्या हुआ है लाला, सब ठीक तो है ना? आयसान के पूछने पर वो एक ही सांस में सब बताता बार बार मोबाइल से हवेली का नंबर डायल कर रहा था, जो कि मुसलसल बंद जा रहा था, जिस पर बेराम शाह ने मोबाइल पटने के अंदाज में डैशबोर्ड पर मारा था। आइस, तुम छोटे खान को फ़ोन करो, मैं अभी थाने फ़ोन करके पुलिस को भेजता हूँ। हवेलियों को सिक्योरिटी के लिए छोटे खान से कहो कि हुरिया शाह लोगों को लेकर शाह हवेली चला जाए। सिपका वहाँ पर बेसमेंट के बारे में जानती हैं, वहाँ कोई नहीं जा सकता, वहाँ वो सब महफूज रहेंगे। अपने मोबाइल पर जल्दी से उंगलियां चलाते हुए बिलाशा ने आयस खान से कहा तो आयस खान ने सर उस बात में हिलाते हुए छोटे खान का नंबर मिलाया था। नहीं लग रहा किसी का नंबर, या तो उनके नंबर बिजी जा रहे हैं या किसी से राब्ता मुमकिन नहीं है। ये सब ट्रैप है, हमारे फ़ोन्स तक उनके कंट्रोल में है। बिलाशा के सर ठहरा देने आवाज़ पर वो दोनों पल के लिए साकत हुए थे। फिर अगले ही लम्हे बेराम शाह ने खतरनाक हद तक गाड़ी की स्पीड बढ़ाई थी। बारी होते हुए सर को थामते हुए उसने बामुश्किल अपनी आंखें खोली थी। कमरे में छाए हुए अंधेरे में लैंप की मतलब सी रोशनी फैली हुई थी। जाकी सोई कैफियत में वो इर्द गिर्द नजरें घुमाती पुश्त बेड करों से टेक लगा चुकी थी। होश कुछ बहाल हुए तो याद आया कि वो अपने कमरे में नहीं है। आंखों के पर्दे पर जंगल के आखिरी लम्हा सिरके तो वो झटके से अपनी जगह से उठी थी। झटके से कंफर्टर उतारती हुई वो नीचे उतरी थी। ज़मीन पर पाँव रखते एहसास हुआ जैसे किसी नरम रुई में पाँव धंस गए हो, मगर वो मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करती हुई आगे बढ़ती दीवारों को टोलती हुई कमरे की लाइट्स ऑन कर चुकी थी। लाइट्स ऑन करते हुए वो जैसे ही पलटी थी, कम, रोशनी में नहाए कमरे की दीवार को देखते हुए अकीदत शाह अपनी जगह पर मुंजमद हुए थे। कमरा चारों तरफ से अकीदत शाह की तस्वीरों से सजा हुआ था। सब तस्वीरें तब की थी जब वह पाकिस्तान में नहीं थी और कुछ तस्वीरें पाकिस्तान वापस आने की बात की थी। कुछ तस्वीरों पर वो हॉर्स राइडिंग कर रही थी, कुछ में अपने शो के लिए अपने शो के लिए रेडी हो रही थी, क्योंकि अकीदत शाह के हर लम्हे को इन तस्वीरों में कैद करके दीवारों से चस्पा किया गया था। आगे बढ़ते हुए कदम टेबल पर रख पड़ी हुई एक तस्वीर को देखते हुए साकत हुए थे। अकीदत शाह ने फटी फटी आंखों से इस तस्वीर को देखा था। वो तस्वीर जंगल में ली गई थी जहां वो जरगामा की हमरा थी। तस्वीर में जरगामा उसके चेहरे के करीब झुका हुआ था और वो सुरख पड़ते हुए चेहरे को झुका खड़ी हुई थी। घुटनों के बाद जमीन पर बैठते हुए अकीदत ने इस तस्वीर को उठाया तो नजरें उसके नीचे पड़ी दूसरी तस्वीर पर गई थी जहां सरगाम उसके होंठों पर झुका हुआ था और वो आंखें बंद किए उसके कांधों को थामे हुए थे। कपकपाते हाथों से वो तस्वीर को वापस रखते हुए झटके से उठी थी। नजरें कमरे के बंद दरवाजे पर गई तो अकीदत जल्दी से उस जानिब बढ़ी थी। अकीदत का ख्याल आया कि दरवाज़ा बंद होगा, मगर जैसे ही उसने खोलने की कोशिश की तो दरवाज़ा आसानी से खुल गया। इस पर अकीदत को खुशी की बजाय हैरत हुई थी।
दरवाज़ा खोलते ही जैसे ही कदम बाहर रखे, अकीदत को हैरत का शदीद झटका लगा था। कमरा जिस कदर शानदार था, जिसे देखते हुए किसी महल के कमरे का गुमान हुआ था, मगर कमरे के बाहर की दुनिया उससे यकसर मुख्तलिफ थी। अकीदत को लगा जैसे वो किसी जेल की राहदारी में आ गई हो। चुराए में तंग से नीम अंधेरे में डूबी हुई राहदारी, जो कि दाएं बाएं दोनों तरफ तक फैली हुई थी। खुश्क पड़ते हुए होंठों को तर करती वो शशपंज में मुबतला थी कि तभी दूर से आती हुई आवाज़ें जो कि इस तंग सी राहदारी की दीवार से टकरा कर फैल रही थी, उनके ताक़ुब में बाएं जानिब बढ़ी। जैसे जैसे वो इन आवाज़ों की जानिब बढ़ रही थी, अकीदत को अपना दिल कानों में धड़कता हुआ महसूस हो रहा था। अकीदत यहाँ आ गई है, थोड़ी देर में पलवशा इम्तिसाल को लेकर यहाँ पहुँच जाएगी। तुम्हें जो करना है उसके साथ करो, मगर हमें जल्द अज जल्द इस मुल्क से जाने दो। मुकद्दस बेगम की झंझाई आवाज़ पर अकीदत ने तकलीफ से आंखें मीची थी। हाँ, अब मेरा और मेरी बहन का काम ख़त्म हुआ, हमें जल्द अज जल्द यहाँ से जाना है। बादाम गुल के दबे दबे लहजे में चिल्ला कर कहने पर दूसरी जानिब से हनकोरा बढ़ा गया था, जबकि वो छोटे छोटे कदम लेती हुई राहदार से मुड़ती हुई सीढ़ियों की तरफ आ चुकी थी। रेलिंग पर हाथ जमाए हुए नीचे देखने की कोशिश की तो नजरें मुकद्दस बेगम और बादाम गुल से होते हुए सामने सोफे पर बैठे हुए शख्स की पुश्त से टकराए थे। स्याह पैंट कोट पहने हुए टांग पर टांग जमाए बैठा वो शख्स अपनी जगह से उठता हुआ बादाम गुल के कंधे पर हाथ रखते उसके कान के जानिब झुकता हुआ कुछ कह रहा था, जिसे सुनते हुए बादाम गुल ने सर इस बात में हिलाया था और अपनी बात मुकम्मल करते वो शख्स पलटा था। उसके पलटने पर अकीदत को लगा किसी ने यख ठंडा पानी उसके वजूद पर अंडेल दिया हो। जरगाम होंठों में हल्की सी जन्मिश हुई थी, पूरा वजूद सकते में था। रेलिंग पर जमे हुए हाथ पूरी से लड़खड़ा कर पहलू में आन गिरे थे। सबस आंखें पल में लबालब पानी से भरी थी। गहरी सांस लेते हुए आंसू पर बामुश्किल काबू पाते हुए दोबारा से सामने देखा तो वहां कोई नहीं था। अपने पीछे कदमों की चाप सुनते हुए अकीदत सांस रोके पलटी थी। सबस नगीनू सी आंखें हैरत व गम बेबसी से नीली आंखों से जा टकराए थे, मगर दिल में पहली तरह कोई हलचल नहीं होती। धड़कने साका थे। वजूद अजीब सी बेचैनी के हसार में था। तुम जरगाम खान ये सब क्या कर रही हो? पलवशा इम्तिसाल को यहाँ क्यों लाने वाली है? क्या करने का सोच रही हो तुम? कज़न है ना वो तुम्हारी, तुम्हारे ही खानदान की। गम व गुस्से बेबसी से वो दबा दबा चलाई थी, मगर दूसरी जानिब वो पेन की जेबों में हाथ अड़ा से टिकटिकी बांधे हुए अकीदत शाह के वजूद को देख रहा था। नजर सर से पाँव तक सिरकती हुई अकीदत शाह को अजीब खौफ में मुब्तला कर रहे थे। कुछ गलत था और बहुत ज़्यादा गलत था। जो नज़र आ रहा था वो दिल नहीं मान रहा था। नज़रें खुद नज़र आते हुए आंखें खुद नजर आते हुए मंजर की सच्चाई से इनकारी हो रही थी। कुछ देर और फिर सब जान जाओगी। कल का दिन शुरू होने से पहले हम एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करेंगे जहां सिर्फ हम दोनों होंगे। अकीदत शाह इन लफ्ज़ों से ज़्यादा जरगाम खान के बदले लबो लहजे और हैरत ज़दा सी जरगाम खान को देख रही थी। अभी वो कुछ कहती कि जरगाम खान कोट की अंदरूनी पॉकेट से मोबाइल निकालता हुआ कान से लगाते हुए राहदारी में गुम होता चला गया था, जबकि अकीदत शाह अपनी जगह पर बुत बनी हुई वहीं बैठती चली गई।